नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Dharma Sanmarg. जब बच्चों के विवाह में बहुत विलंब हो तब परेशानियाँ बढ़ जाती है, माता-पिता की भी और बच्चों की भी। उनको भी लगता है शायद माता-पिता पे हम बोझ हो गए, हमारी शादी तय नहीं हो पा रही। तमाम तरह की समस्याएँ आ जाती हैं। आप चाहते हैं कि जल्दी से विवाह हो जाए, आप खुद भी कर सकते हैं ये प्रयोग, आपके बदले में आपकी माताएँ भी कर सकती हैं, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन कोशिश कीजिएगा जिनका विवाह होने के लिए आप प्रयोग कर रहे हैं वो खुद करें। देखिए, कई बार कुंडली के दुर्योग जो होते हैं या कभी-कभी विवाह होने के योग बहुत क्षीण होते हैं, तब विवाह होने में बहुत विलंब होता है, उत्तम जीवन साथी मिल नहीं पाता और कई बार विवाह के बाद भी परेशानियाँ बढ़ जाती है। तो क्या करें, कैसे मनाएँ माता रानी को? एक महा उपाय, मात्र एक महा उपाय, और आपको ये इस नवरात्र में किसी भी दिन आप ये प्रयोग कर लीजिएगा। एक दिन करना है। क्या करना है? देखिए, आपकी जितनी उम्र है, आप लड़की हैं, आप लड़का हैं, मान लेते हैं आपकी उम्र हो रही है विवाह की, या हो सकता है आप जल्दी ही विवाह करना चाहते हो, जो भी हो, आपकी जितनी उम्र है उतना ही लौंग ले लें। बिल्कुल साबुत लौंग लीजिएगा, टूटा फूटा हुआ लौंग नहीं होना चाहिए। अब सभी लौंग को आपको इसको धागा में, आ, सुई धागा के सहारे पिरोना नहीं है। हर एक लौंग को लाल धागे में बांध बांध कर उसकी माला बनाएँ। याद रखिए, आपकी जितनी उम्र है, क्योंकि यहाँ पर उम्र बहुत मायने रखती है। अब मान लेते हैं आपकी उम्र पच्चीस साल पूरी हो गई है, आप छब्बीस में चले आए हो, तो आप छब्बीस यहाँ पर मानना है, पच्चीस नहीं मानना है, ठीक है? क्योंकि पच्चीस तो आपको पूरा हो चुका, अब ये छब्बीस चल रहा है, तो इसलिए आपको छब्बीस लेनी है। तो इस तरह से आपको जितनी भी आपकी उम्र है उतना ही लौंग ले लें। हर एक, जैसे आप पिक में देख पा रहे हैं, बांधा हुआ है धागे में, वैसे ही बांध लीजिए। और माता रानी को अगर आप महिला हैं तो पहना दें, अगर आप पुरुष हैं तो उनके चरणों में रख दें। छः महीने तक घर में ही प्रयोग करना है आपको, कहीं बाहर नहीं जाना, मंदिर में प्रयोग नहीं करना, घर में ही करना है। आपके पास माँ दुर्गा की तस्वीर होगी, नहीं है तो ले आइए, छोटा सा तस्वीर ले आइए, ज़्यादा बड़ा नहीं लाना होगा। कांच वाली तस्वीर मत लीजिएगा, जब भी लीजिए, आजकल प्लास्टिक कोटेड आता है, उसी टाइप का ले लें। हाँ, तो आप उसको पहना दें माता रानी को और माता रानी से प्रार्थना करें कि माँ शीघ्र विवाह हो जाए। छः महीने तक माता रानी के गले में, आप पुरुष हैं अपने चरणों में रखा है तो चरणों में पड़े रहने दीजिए। इसके बाद उठाकर आपका विवाह इस बीच तय हो जाएगा या हो, हो जाए, तब इसको आप हटा दें और बहते हुए जल में प्रवाहित कर दें या फिर मिट्टी में दबा दीजिएगा। एक और छोटा सा प्रयोग किया जाता है शीघ्र विवाह के लिए।
जिसका विवाह होना है उपाय वही करेगा। गोधूली बेला, गोधूली बेला का मतलब है जब दिन और रात बराबर होता है, शाम का वक्त। तो शाम के वक्त में आप स्नान वगैरह करके पीले कपड़े पहन लें, एक घी का दिया माँ के सामने जलाएं, पीला पुष्प माँ को अर्पित करें, तीन हल्दी की गांठ भी माँ को अर्पित कर दें। अब माँ के सामने बैठकर कुछ देर आप माँ के मंत्र का जप करें, ओम दुम दुर्गाय नमः। इसके बाद इस हल्दी की गांठ को उठाकर अपने बेड में, बेडरूम में अपने सिरहाने रख लें। शीघ्र विवाह हो जाएगा। बाद में उठाकर कहीं मिट्टी में दबा दें।
तो उम्मीद है आपको वीडियो ज़रूर पसंद आ रही होगी और इस, इस उपाय को करने से शीघ्र विवाह के योग बनने लगते हैं। हम आपसे विदा लेते हैं। जानकारी अच्छी लगे तब लाइक कर सब्सक्राइब करें, अपनों से शेयर करें और कमेंट में हर हर महादेव जरूर लिखें।